Hello students, good morning. कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। तो हम लोगों ने जो प्रीवियस वीडियो है उसमें Force के बारे में देख लिया था, Force के आ, कुछ कुछ जो इफ़ेक्ट होते हैं उसके बारे में देख लिया था। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग जाके वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है types of force. Force के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं, ठीक है, और इसका जो है डीपली हम लोग डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए हम लोग अपने वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। तो देखिए, जो बेसिकली Force होता है वो Force टू टाइप्स के होते हैं। कितने टाइप्स के होते हैं? टू। एक होता है contact force, एक होता है non contact force. याद रखिएगा जो Force होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, एक contact force and second non contact force. अब ये contact force के भी कुछ टाइप्स होते हैं। जैसे देखिए, जो contact force है वो muscular force होता है, फ्रिक्शनल Force होता है, ठीक है। जो non contact force है उसमें magnetic force आता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक Force आता है, ग्रेविटेशनल Force आता है। याद रखिएगा, कॉन्टैक्ट मतलब क्या होता है? किसी को टच करना, डायरेक्टली हो या इनडायरेक्टली हो, लेकिन उस ऑब्जेक्ट को टच करने से जो Force अडॉप्ट होता है उसी Force को हम लोग बोलते हैं contact force. जस्ट इसके अपोजिट कर दीजिए तो क्या हो जाएगा? Non contact force. Contact force में टच होना जरूरी है, लेकिन जो non contact force है उसमें टच होना जरूरी नहीं है, ठीक है। तो उसको बोलते हैं non contact force. तो यहाँ पे contact force में कौन-कौन से Force आते हैं ये दे रखा है, नॉन कॉन्टैक्ट में कौन-कौन से Force आते हैं वो दे रखा है। तो contact force में कौन-कौन आ गया? Muscle, muscular force, frictional force. Non contact में क्या क्या आ गया? Magnetic force, electrostatic force and gravitational force, ठीक है। हम लोग सबको एक एक करके जो है ना स्टडी करेंगे, ठीक है, किसी को भी छोड़ना नहीं है। देखिए, सबसे पहले हम लोगों ने ये जो टर्म देखा था contact force और non contact force, पहले इसको जान लेते हैं। तो देखिए contact force क्या है? If object is directly और indirectly contact with the source of force, मतलब जिस ऑब्जेक्ट पे हम Force लगा रहे हैं वो ऑब्जेक्ट जो है वो डायरेक्टली भी कॉन्टैक्ट में आ सकता है और इनडायरेक्टली भी कॉन्टैक्ट में आ सकता है, ठीक है। और वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कॉन्टैक्ट में आने के कारण से जो Force अडॉप्ट होता है उसी Force को हम लोग बोलते हैं contact force, ठीक है। जैसे देखिए, हमारे जो बॉडी है उसके अंदर डाइजेशन प्रोसेस होता है। उस डाइजेशन प्रोसेस में जो हमारा एलिमेंट्री कनाल होता है, जो फूड पाइप वाला जो कनाल होता है, उसमें मसल्स के कारण से जो फूड है वो क्या होता है, पुश होता है स्टोमक की ओर, ठीक है, पुश होता है स्टोमक की ओर। तो वहाँ पे जो मसल्स है वो क्या करता है, हेल्प करता है हमारा जो फूड होता है उसको पुश करने में। तो वहाँ पे भी हमारा muscular force कॉन्टैक्ट में आया, तभी जाके जो हमारा फूड है वो क्या हुआ, आगे की ओर पुश हुआ। तो वो भी किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, muscular force का। जैसे हम लोग ब्रीदिंग करते हैं तो ब्रीदिंग में क्या करते हैं, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन करते हैं। तो इनहेलेशन और एक्सहेलेशन के टाइम जो हमारा जो चेस्ट होता है वो क्या होता है, एक्सपैंड होता है, एक्सपैंड होता है ना, फिर वो सिकुड़ जाता है। तो ये भी जो होता है वो muscular force के कारण से ही पॉसिबल हो पाता है। तो हमारा जो ब्रीदिंग होता है जिसमें इनहेलेशन एक्सहेलेशन हो, होता है वो भी किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, muscular force का ही। muscular force मतलब ही क्या होता है, मसल्स। मसल्स, जो भी मसल्स लगेगा, जिसमें भी मसल्स के कारण से जो force जनरेट होगा उसी को बोलेंगे muscular force. ठीक है, ये तो सिंपल से याद रख सकते हैं। जब भी हमारे बॉडी के मसल्स द्वारा force जनरेट किया जाएगा उसको बोलेंगे muscular force. देखिए यहाँ पे डेफिनेशन में क्या दे रखा है, the force exerted by the the force exerted by the muscles of our body called muscular force. अभी बताया ना कि जब भी force हमारे मसल्स के द्वारा लगाया जाएगा तो वैसे ही force को क्या बोलेंगे, muscular force. जैसे अभी हमने एग्जांपल देखा, साथ ही साथ हम लोग एनिमल्स को देखते हैं, जैसे हॉर्सेज हो गए, डंकी हो गए, ऑक्स हो गए, तो इन सब का जो हम लोग डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ में वर्क करते हैं, करते हैं ना। जो हमारा लगेज वगैरह होता है उसको हम एक जो हमारा व्हील वाला जो गाड़ी होता है, व्हीकल होता है, उस पर हम लोग क्या करते हैं, अपने लगेज को डालते हैं, लोड करते हैं। लोड करने के बाद जो आगे जो हमारा ऑक्स रहता है वो क्या करता है, उसको पुल करते हुए आगे की ओर खींचते हुए ले जाता है, खींचते हुए ले जाता है। तो वो कैसे खींच के लेके जाता है, उसका जो muscular force होता है वो एक force जनरेट करता है, जिसके कारण से वो जो कार्ट व्हीकल रहता है उसको वो आगे की ओर खींच के लेके जाता है। तो वो भी किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, muscular force का ही एग्जाम्पल हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट कौन सा है हमारा, friction force. friction के बारे में हम लोग सुनते आ रहे हैं कि अच्छा चलिए इसको हम लोग अपने डेली लाइफ में एक्सप्रेस भी करते हैं। देखिए क्या होता है, जब हम चलते रहते हैं रोड पे, चलते जाते चलते जाते हैं और कुछ टाइम के बाद देखते हैं हमारा जो स्लीपर होता है वो क्या होता है, घिस गया होता है, घिस जाता है ना। वो क्यों घिसता है, इसका रीज़न होता है friction force. क्या होता है, friction force. friction force जो है वो किसी भी मोशन का अपोज करता है। क्या करता है, किसी भी मोशन का अपोज करता है। जैसे एक गाड़ी चलती है ना रोड पे, तो रोड पे चलने के लिए वो इतने ज़्यादा force को अडॉप्ट करती है कि वो friction force को क्या कर पाए, मैनेज कर पाए। जब तक उसको मैनेज नहीं करेंगे तब तक हम आगे की ओर नहीं जा सकते हैं। इसको देखिए, कभी-कभी हम जब साइकिल से जाते रहते जाते रहते अचानक से ब्रेक मार देते हैं। ब्रेक मारने के बाद हम लोग पैडलिंग नहीं करते हैं। पैडलिंग जब नहीं करते हैं तो वो धीरे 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 क्या होता है, स्लो होते जाता है और स्लो होने के बाद कुछ टाइम के बाद वो रुक जाता है। ये भी क्यों पॉसिबल हो पाता है, ये भी सिर्फ और सिर्फ friction force के कारण से ही पॉसिबल हो पाता है। friction force क्या करता है, मोशन का अपोज करता है। तो जैसे ही मोशन वाली ऑब्जेक्ट आती है तो वो उसको रोकना चाहता है। क्या करना चाहता है, रोकना चाहता है। तो जैसे ही हम उस पर ब्रेक मारते हैं तो ब्रेक कर, लगने के कारण से उसका जो स्पीड होता है, मोशन होता है, वो कम हो जाता है। कम जैसे ही होता है तो friction force ज़्यादा एक्टिव हो जाता है। friction force ज़्यादा एक्टिव होने के कारण से वो जो Force होता है वो Force के कारण से जो हमारा मोशन होता है वो धीरे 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 स्लो डाउन हो जाता है और एक टाइम ऐसा आता है जब हमारा ऑब्जेक्ट स्टॉप कर जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से जो हमारा friction force है वो वर्क करता है और इसी friction force के कारण से जो हमारा स्लीपर होता है वो घिस जाता है। ठीक है, आई होप कि आपको friction force समझ में आया होगा। देखिए वही दे रखा है कि the force generated by two surface that contact and slide against each other. बताया था ना कि जो friction force होता है वो जाहिर सी बात है चूंकि हम contact force में पढ़ रहे हैं तो इसमें दो सरफेस एक दूसरे से कांटेक्ट में आएंगे, कांटेक्ट में आने के बाद दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे के अगेंस्ट वर्क करेंगे। अच्छा देखिए, इसको हम लोग ठंड के मौसम में और भी ज़्यादा एक्सपीरियंस करते हैं। देखिए ठंड जब हमको बहुत ज़्यादा लगता रहता है तो हम हाथों को क्या करते हैं, रब करते हैं, रब करते हैं, रब करते हैं और कुछ टाइम के बाद देखते हैं कि हमारा जो प्लाम होता है वो दोनों का दोनों पाम जो है बहुत गर्म हो जाता है। वो गर्म क्यों हो पाता है? Friction force के कारण से। अब ये दोनों सरफेस है, ये दोनों सरफेस को हम लोग क्या कर रहे हैं, रब कर रहे हैं। रब करने के कारण से ये दोनों सरफेस पे जो लगने वाला friction force है वो इसके मोशन को क्या कर रहा है, अपोज कर रहा है। और इसी अपोजिशन के कारण से जो ना इनके बीच जो पार्टिकल्स रहते हैं उनका जो हिट रहता है वो जो है हमारे प्लाम पे देखने को मिलता है। ठीक है, तो हमारा पाम जो गर्म हो पाता है, हॉट हो पाता है विंटर सीजन में, वो friction force के कारण से ही हो पाता है। आई होप कि friction force आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो ये तो था हमारा contact force. अब यहाँ पे एक है non-contact force भी ना, तो non-contact force देखिए क्या होता है। If a force acting on an object without contact called non contact force. मतलब एक ऐसा Force जो ऑब्जेक्ट पे लग तो रहा है, ऑब्जेक्ट पे लग तो रहा है, लेकिन कहीं पे भी कोई कांटेक्ट हमको देखने को नहीं मिलता है। वैसे ही Force को हम लोग क्या बोलते हैं, non-contact force. जैसे हम लोग दो मैग्नेट की बात करते हैं तो दोनों मैग्नेट को जब पास पास रखते हैं तो वो दोनों एक दूसरे को क्या कर लेते हैं, अटैक कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखते हैं दोनों Force तो एक दूसरे पे अडॉप्ट किए जिसके कारण से वो अट्रैक्ट हो गए। क्या हम इन दोनों को देखते हैं कि टच करते हुए, टच करने के बाद ये Force अडॉप्ट करते हैं? नहीं। तो ये हमारा कौन सा Force हो गया, non contact force. Electrostatic force देखते हैं, देखिए क्या होता है। हमारे पास एक कॉम्ब होता है, कॉम्ब को हम लोग क्या करते हैं, अपने हेयर पे रब करते हैं। रब करने के बाद जो कुछ, अ, पेपर के टुकड़े होते हैं उसके पास जब ले जाते हैं तो वो पेपर के टुकड़े को अटैक कर लेता है, अट्रैक्ट कर लेता है। तो क्या हमने कॉम्ब को पेपर के टुकड़े में सटाया था? नहीं सटाया था, लेकिन वो दूर से ही क्या करता है, पेपर के टुकड़े को अट्रैक्ट कर लेता है। तो वो भी कौन सा Force हो जाएगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक Force, जो कि non-contact force हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्रेविटेशन की। ग्रेविटेशन में क्या होता है, जो हमारा अर्थ होता है वो किसी भी ऑब्जेक्ट को अपनी ओर खींचता है।
तो देखिए जैसे आपने न्यूटन के बारे में सुना होगा कि न्यूटन जो है एक पेड़ के नीचे बैठे रहते हैं और बैठे रहने के कारण से जो एक वो ऑब्जर्व करते हैं कि एक जो फल है ना उनके सामने आके गिरता है, सेब उनके सामने में आके गिरता है। तो वो जो सेब सामने में आके गिरता है वो ग्रेविटेशन फोर्स के कारण से ही गिरता है। तो ग्रेविटेशन फोर्स जो हमारे अर्थ और वो जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट था एप्पल, इसके बीच लगा, तो क्या इन दोनों के बीच कहीं पे भी कांटेक्ट हुआ? नहीं हुआ, लेकिन फिर भी फोर्स तो लगा, वो उसको अपनी ओर अट्रैक्ट तो कर लिया ना, तो इस कारण से वो भी कौन सा फोर्स हो जाएगा, नॉन contact force. तो ये हम इसको अलग से पढ़ेंगे अभी, magnetic force, electrostatic force and gravitation force को अलग-अलग करके अभी पढ़ेंगे, ठीक है।